Hello my dear friends, my dear students, good morning everyone. Projection of plane वाला टॉपिक अपना Engineering Drawing में चल रहा है और काफ़ी हद तक क्वेश्चन अपन कर चुके हैं, लेकिन आज थोड़ी लंबी क्लास है और बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाला हूँ। सभी क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे गए हैं और बहुत अच्छे अच्छे, हर क्वेश्चन एक अलग कंसेप्ट वाला क्वेश्चन है, हर क्वेश्चन में अलग प्लेन कराने वाला हूँ, ठीक है। इसलिए सभी क्वेश्चन आपको करना जरूरी है, बनाना जरूरी है। क्वेश्चन आपके सामने एक रेक्टेंगल पेंटागोन का, सॉरी रेगुलर पेंटागोन का। पेंटागोन का मतलब my dear friends होता है जिसके पाँच कॉर्नर हो, पाँच भुजाएँ हो। रेगुलर पेंटागोन आप 30 एम एम साइड, मतलब एक 30 एम एम साइड का रेगुलर पेंटागोन, कहने का मतलब उसकी पाँचों की पाँचों साइड सेम साइज की है और वो कितने की है, 30 एम एम। 30 एम एम मतलब अपन 3 सेंटीमीटर लेंगे। Regular pentagon of 30 mm side is resting on the HP on one of its side with its surface is 45 degree inclined to HP. Draw its projection when the side in the HP and makes the 30 degree angle with the VP. ठीक है, वीपी से 30 डिग्री एंगल बना रहा। सबसे पहले जो क्वेश्चन में दिया है, जिससे इंक्लाइन बोला है उससे पैरेलल अपने को अजम्पशन लेना है। देखो जैसे कि इधर साइड में मैं आपको बता रहा हूँ, एचपी से इंक्लाइन तो अजम्पशन लेना है कि एचपी के पैरेलल। अजम्पशन लेने का मतलब my dear friend question को शुरू करना है अपने को वहाँ से पैरेलल लेके। ओके, अजम्पशन लेने का मतलब ये है। शुरुआत करते हैं, कहाँ से करेंगे? With the top view draw the pentagon करेंगे एक्स वाई लाइन और वन साइड वर्टिकल लेके, ठीक है। एक एक्स वाई लाइन खींचा, आपको दिख रही होगी, एक्स वाई लाइन खींची मैंने, ठीक है। नीचे एचपी, तो नीचे मैंने क्या बनाया, एक पेंटागोन बनाया। पेंटागोन बनाने का तरीका क्या है my dear friends, अगर आपको नहीं आता है तो मैं इस पर एक अलग से वीडियो बना दूँगा, या तो आप यूट्यूब पे भी एक वीडियो देख सकते हो किसी दूसरे का, या आप बुक में भी पढ़ सकते हो। मैं खुद भी आपको एक वीडियो बना दूँगा पेंटागोन बनाने के लिए। ओके, अभी इतना सिखा देता हूं, अगर आपको आता है। देखो सबसे पहले एक परपेंडिकुलर लाइन खींचना, फिर पेंटागोन का मतलब टोटल एंगल होता है 360, 360 में 5 का भाग लगाना अगर पेंटागोन बोलता है तो, ठीक है। एक तरीका बता रहा हूँ जिससे आप बना सकते हो आसानी से। 360 में 5 का भाग लगाना, जितना डिग्री एंगल आएगा, एक जो वर्टिकल लाइन खींची है 72 डिग्री के करीब आएगा, 72 डिग्री।
तो बहत्तर डिग्री पर एक लाइन इंक्लाइन करना जिसकी साइज़ क्या रहेगी, थर्टी एम एम। इसके हर साइज़ कितने लेनी है अपने को, थर्टी। फिर आगे कॉर्नर पे जाके अगेन आपको बहत्तर डिग्री मेजर करना है, बाहर की साइड वाला एंगल बता रहा हूँ, ठीक है। बहत्तर बहत्तर मेजर करके आप पेंटागोन रेडी कर सकते हो। ये पेंटागोन बनाया, इसका नाम करने का तरीका हर बार सेम रखना, जैसे आप दे रहे हो anti clockwise A B C D और ई, ये नेम दे दिए मैंने। अब क्या करना, अब इसके सारे पॉइंट्स को ऊपर ट्रांसफ़र करना है इस तरीके से। देखो मैं कर रहा हूँ जैसे सी को, है ना, ये। अब माय डियर फ्रेंड्स देखो लाइन क्वेश्चन में क्या लिखा, resting on the HP, on HP, on HP, on HP, मतलब एक्स वाई लाइन पर। तो इसका फ्रंट व्यू कहाँ बन जाएगा, एक्स वाई लाइन पर। पॉइंट दर्शा दो, A dash B dash C और ई डैश और डी डैश, इस तरीके से। ये कंडीशन कब बनी, पहला अजम्पशन से बनी। सेकंड नंबर जो लिखा ना कि पैरेलल टू एचपी, ये बना। अब जो क्वेश्चन में दिए वो कंडीशन अप्लाई करो। क्या दिए, 45 डिग्री इंक्लाइन टू एचपी, है ना, तो कहाँ इंक्लाइंड होगा, वीपी में। तो ये जो आपकी A dash B dash C dash E dash और डी डैश है, इसको क्या करो, सेम लाइन को 45 डिग्री पर इंक्लाइन करो और आपके डिवाइडर से पूरा कॉपी पेस्ट कर दो। नीचे बॉटम पॉइंट को 45 डिग्री पर इंक्लाइन करा, बॉटम पॉइंट को ए डैश बी डैश दे दिया, ओके। आगे मेजर करो ए डैश बी डैश से सी डैश डी डैश तक, वहाँ कट कर लो और वहाँ पर ये पॉइंट शो कर दो और लास्ट वाला पॉइंट लास्ट में शो कर दो। अब क्या करोगे, ये सारे पॉइंट्स को नीचे की तरफ ट्रांसफर करना है इस तरीके से। देखो ये इधर जो पेंटागोन आपका नीचे बना है, इसके सारे पॉइंट्स को हॉरिजॉन्टल ट्रांसफर करना है, इसके सारे पॉइंट्स को हॉरिजॉन्टल ट्रांसफर करना इस तरीके से। ओके माय डियर फ्रेंड्स, जहाँ जाकर ए ने ए को काटा, ए ने ए डैश को काटा, बी ने बी डैश को काटा, उन पॉइंट्स को आप क्या करो, मिला दीजिए। उन जब उन पॉइंट्स को मिलाओगे तो आपको एक पेंटागोन मिलेगा, लेकिन थोड़ी छोटी शेप का पेंटागोन मिलेगा। ओके, क्यों? क्योंकि मैंने उसको इंक्लाइन करके लाया हूं। नाउ क्वेश्चन का सेकंड पार्ट देखिए, makes one side HP makes 30 degree with the VP. Okay, VP से 30 डिग्री इंक्लाइन, क्या करोगे, इसकी एक साइड को 30 डिग्री इंक्लाइन करिए, इसको नाम नया दे दो A one B one C one D one and E one.
ये देखिए 30 डिग्री पर इंक्लाइन कर दिया। ओके, 30 डिग्री पर इंक्लाइन करा और पूरा का पूरा जो A one B one C one D one plane है उसको कॉपी पेस्ट कर दिया my dear friends. Copy paste करके नाम सेम ही देना, क्योंकि उसी को अपन इंक्लाइन कर रहे हैं, इसलिए उसी को इंक्लाइन कर रहे हैं तो अपन नाम सेम दे देते। अब इसके सारे पॉइंट्स को ऊपर ले जाओ इस तरीके से, और जो इंक्लाइन लाइन है उसके पॉइंट्स को हॉरिजॉन्टल लाओ। कॉमन पॉइंट मिलेंगे, इन पॉइंट्स को जब मिलाओगे तो अगेन आपको एक पेंटागोन बनता हुआ नजर आएगा इस तरीके से, जिसके name A one dash, B one dash, C one dash और डी वन डैश और ई वन डैश। ठीक है, इस तरीके से आपको एक पेंटागोन बनता हुआ नजर आएगा। My dear friends, pentagon का क्वेश्चन पुराने एग्जाम्स में पूछा गया है, इसलिए ये क्वेश्चन बेहद इंपॉर्टेंट जो आपके सामने दिख रहा है, that is pentagon question. Okay, now clear है इतना? ठीक है, चलिए नेक्स्ट सम, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अपन। ये, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, सॉरी सर्कल वाला क्वेश्चन। देखिए सर्कल वाला क्वेश्चन काफी टाइम पूछता है आपको, कैसे करना है, क्या दिया है। देखिए क्वेश्चन नंबर 8 दिया है, a circle of 50 mm diameter is resting on HP. HP में रेस्ट कर रहा मतलब एक्स वाई के नीचे। On one end, sorry end A up its diameter, diameter का end A, A C which is 30 degree inclined to HP while its top view is 45 degree inclined to VP, तो draw its projection, इसके प्रोजेक्शन ड्रॉ करिए। ओके, नाउ सबसे पहले एक एक्स वाई लाइन खींचेंगे। देखिए यहाँ एक सर्कल है जिसका डायामीटर अपने को 50 दिया है। ओके, जैसा जैसा क्वेश्चन में बोला वो करना है। एक्स वाई लाइन खींचा और एक्स वाई लाइन के नीचे मैंने क्या बना लिया, एक सर्कल बना लिया जिसका डायामीटर कितना है, 50 एम एम। 50 एम एम डायामीटर का सर्कल बना लिया। नेम दे दिए मैंने उसको ए बी और सी डी, उसके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एक्सिस को। इसको क्या करा, ऊपर ट्रांसफर करा इन पॉइंट्स को। ओके, ऊपर क्या बना दिया मैंने, फ्रंट व्यू बना दिया my dear friends. ठीक है, जो A dash B dash D dash C dash represent हो रहा। अब बोला है 30 degree incline to H P and 45 degree incline to V P. देखिए एच पी से इंक्लाइन बोला तो वो वीपी में इंक्लाइन होगा, मतलब 30 डिग्री पर इसको इंक्लाइन कर दीजिए my dear friends. ये आपको दिख रहा होगा सेकंड स्टेप मैंने इंक्लाइन कर दिया। पूरा का पूरा कॉपी पेस्ट करिए, A dash B dash D dash C dash. इसको नीचे लेके आइए इस तरीके से।
सर्कल के इन पॉइंट को हॉरिजॉन्टल ले जाइए इस तरीके से। जहाँ जहाँ काटा ए ने बी को, ए ने ए को, ए ने ए डैश को, बी ने बी डैश को, सी ने सी डैश को, वहाँ पर उन पॉइंट्स को मिलाइए। My dear friends, जब भी आप किसी सर्कल को इंक्लाइन करोगे तो उसका बनेगा इलिप्स। जब आप किसी सर्कल को इंक्लाइन करोगे तो उसका इलिप्स बनेगा, ये बात समझ लीजिए। ओके, क्वेश्चन में सेकंड कंडीशन दी है कि 45 डिग्री इंक्लाइन टू वीपी, इसका जो टॉप व्यू है, टॉप व्यू मतलब कौन बना, A one B one C one और डी वन। ओके, तो इसका टॉप व्यू क्या होगा, 45 डिग्री इंक्लाइन कर दीजिए। ये देखिए, सबसे पहले एक सेंटर लाइन 45 डिग्री पर इंक्लाइन खींच दीजिएगा और पूरा का पूरा A one B one C one D one copy paste कर देना इस तरीके से 45 डिग्री इंक्लाइन पर। ठीक है, इसको ले जाना ऊपर और ऊपर से लाना हॉरिजॉन्टल, तो आपको एक छोटा और इलिप्स बनता हुआ नजर आ जाएगा फाइनली इस तरीके से। ये जो इलिप्स बनाना ये फाइनल इलिप्स बन जाएगा my dear friends. Okay, clear है? तो सर्कल का क्वेश्चन करना भी आना चाहिए आपको, बेहद पूछता है ये क्वेश्चन। ठीक है, एक और सर्कल का क्वेश्चन थोड़ा सा कंसेप्ट अलग बनाते हुए मैं आपको बताता हूँ। जैसे प्रॉब्लम नंबर 9 आपको दिख रही होगी, प्रॉब्लम नंबर 9 दिख रही है कि a circle of 50 mm diameter is resting on HP, is resting on HP on and A of its diameter AC which is 30 degree inclined to HP while it makes 45 degree inclined to VP, draw its projection. Question में क्या फर्क है ये देखिए my dear friends, है ना। जो पहला क्वेश्चन था 30 डिग्री इंक्लाइंड टू HP, इसमें भी तो इंक्लाइंड है, 45 इंक्लाइंड टू वीपी। ठीक है, देखिए क्वेश्चन में फर्क क्या पड़ा, ये एक्स वाई लाइन खींची, अब की बार जो सर्कल है वो आपका एक्स वाई से टच हुआ है। ओके, ऊपर गया, इंक्लाइंड हुआ, अगेन 45 डिग्री, पहले 30 डिग्री इंक्लाइन करा, फिर ट्रू लेंथ को 45 डिग्री इंक्लाइन करा इस तरीके से, sorry true length 30 degree inclined होगी, तो एक बनेगा आपका एलिप्स। ठीक है, ऊपर करेंगे तो एक छोटा एलिप्स बन जाएगा, कोई ज्यादा फर्क नहीं, क्वेश्चन सेम है, लेकिन ये भी क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए मैंने आपको बता दिया। ओके, तो अपन ने पेंटागोन का क्वेश्चन करा और सर्कल का क्वेश्चन करा। My dear friends, बेहद इंपॉर्टेंट, ये जो मैंने आपको करा दिया, इसके अलावा वो क्वेश्चन करता है हेक्सागोन पर। आप बोलोगे कितना टफ, लेकिन माय डियर फ्रेंड्स इतना टफ नहीं है। हेक्सागोन तो पेंटागोन से भी आसान होता है, हेक्सागोन पेंटागोन से भी आसान होता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ। A hexagon lamina has its one side in HP, ध्यान से सुनना, and its opposite parallel side is 25 mm above HP and in VP। ध्यान से सुनिए, 25 mm above HP। अब ये नई कंडीशन बनी। Draw its projection, take a side of the hexagon 30 mm long. देखिए हेक्सागोन की साइड जो है 30 mm, इसका मतलब ये है कि उसकी छह की छह भुजाएँ जो है वो 30-30 mm की है। ठीक है, क्वेश्चन की शुरुआत करने के लिए एक्स वाई लाइन खींच लीजिए। क्वेश्चन में दिया है कि surface incline to plane HP, तो अपन अजम्पशन लेंगे कि एचपी के पैरेलल है ना, सेम कंसेप्ट। क्या करेंगे, एक्स वाई लाइन खींची और नीचे की तरफ मैंने एक जो एचपी में रेस्ट करता हुआ हेक्सागोन बनाया। अब तुम बोलोगे हेक्सागोन सर कैसे बनाएँगे, तो माय डियर फ्रेंड जैसे पेंटागोन बनाया वैसे हेक्सागोन बन जाएगा। पेंटागोन बनाने के लिए मैंने 360 में 5 का भाग लगाया। अब हेक्सागोन बनाने के लिए 360 में 6 का भाग लगाऊँगा, कितना डिग्री एंगल आएगा, 60 डिग्री का। तो एक लाइन पहले परपेंडिकुलर खींचो और सात साठ डिग्री पर वो लाइन को झुकाते जाओ तो छह लाइन कटेगी बराबर। एक तरीका ये है बनाने का, दूसरा तरीका सर्कल मेथड से भी आता है जो मैं आपको बता दूँगा, है ना। <clears throat> लेकिन साइड इसकी सभी की सभी साइड कितनी है, 25 एम एम की। ओके, तो हेक्सागोन बना लिया 25 एम एम साइड का, नेम दे दिया उसको मैंने ए से लगाकर एफ तक, ए से लगाकर एफ तक मैंने उसके नाम दे दिए। इनको ले गया मैं ऊपर, ठीक है, इस तरीके से ऊपर ले जाऊँगा और एक्स वाई लाइन पर ही मेरे को A dash, B dash, C dash, F dash और डी डैश, ई डैश मिल जाएगा। अब क्वेश्चन में क्या दिया है माय डियर फ्रेंड्स, देखिए एक लेमिना है 25 एम एम साइड, अपने को इसके प्रोजेक्शन ड्रॉ करना है। इसमें कुछ इंक्लाइंड पोजीशन दी है क्या? नहीं दी है ना, बस इतना बोला कि 25 एम एम अबो एच पी है उसकी साइड, तो क्या करो एक्स वाई से ऊपर जाओ 25 एम एम, है ना, और वहाँ पर आपका <coughs> एक एंड है ना, एक एंड तो उसका एक्स वाई लाइन पर ही है, इतना ध्यान रख लेना, एक एंड तो एक्स वाई लाइन पर ही है, तो ये अपने आप इंक्लाइंड हो जाएगा। इंक्लाइंड पोजीशन को नीचे लाओ, हेक्सागोन के पॉइंट को ट्रांसफर करो तो एक छोटा हेक्सागोन बन के रेडी हो जाएगा। ये इसको बोलते हैं second front view and second top view. इसको एक बार पैरेलल करोगे तो थर्ड टॉप व्यू और टॉप फ्रंट व्यू मिल जाएगा आपको इस तरीके से। देखिए तो माय डियर फ्रेंड्स, तीन फ्रंट व्यू और तीन टॉप व्यू जो मिला है आपको, तीन फ्रंट व्यू और टॉप व्यू इस हेक्सागोन के क्वेश्चन में, ये क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। इस क्वेश्चन में बस थोड़ी सी कमी ये है कि इसमें आपको एंगल नहीं दिया था उसने कि कितने डिग्री पर इंक्लाइन, लेकिन मैं आपको बता दूँ कि आपको जो भी क्वेश्चन आएगा उसमें कितने डिग्री पर इंक्लाइन करना ये भी देगा। तो Projection of Plane के जितने भी कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन थे, ऑलरेडी मैं सारे क्वेश्चन आपसे डिस्कस कर चुका हूँ। आप लोग इन क्वेश्चंस को बनाइए, अगर नहीं बनते हैं तो नीचे कमेंट करिएगा, मेरे को व्हाट्सअप करिएगा, मैं उस चीज़ का सॉल्यूशन आपको दूँगा, वो चीज़ समझा के दूँगा। ओके, ऐसे ही Engineering Drawing को पढ़ने के लिए कंटिन्यू मेरी क्लास ज्वाइन करते रहिए, देखते रहिए, पूरा सिलेबस Engineering Drawing का इसमें कवर होने वाला। Okay, thank you so much.